हलो एवरिवन मैं बैवाश रास तब एक वर्ट फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल सक्सेस प्राइड पर तो जैसा कि आप देख रहे होंगे आज हम स्टार्ट करने वाले हैं रेलवे एंजिनरिंग और आप जानते होंगे ये रेलवे ए और SSTJE के लिए exclusive लेकर के आए हैं तो हम यहाँ पर precise content के साथ कम समय में जादा से जादा preparation करने की कोशिश करने जादा से जादा topic cover करने की कोशिश करने वाले हैं तो मेरे साथ बने रहेगा आज मैं आपको यहाँ पर एक glimpse देने वाला हूं introduction to railway engineering अगर हम SSTJE में देखें तो 2 to 4 marks का यहाँ पर और mains में 10 to 20 marks जबकि MPPSC AE में जो previous year paper का analysis किया गया है उसके basis पे 6 to 8 marks मतब तीन marks का अगर मैं एक questions मान के चलता हूं तो अगर मैं 3 to 4 questions आपके अगर हम बात करते हैं 3 to 4 questions आपके जो हैं वो railway engineering से पूछे जाते हैं किसी भी PSC उस जईज की बात कर लेते हैं 3 to 5 marks का हमारे generally 3 to 5 questions हमारे generally यहाँ पर पूछे जा रहे हैं बट current scenario में जो latest change हो रहा है उसके according देखें तो आप मान लीजेगा कि हर एक exam में railway का introduction हो चुका है railway से questions पूछे जा रहे हैं तो इस subjects को हम बिलकुल भी ignore या avoid नहीं कर सकते हैं तो मैं बैवाश रास्तव आपका स्वाग क्या है हमें पढ़ना क्या है railway में तो हमें track से related सारी चीज़ें पढ़ना है like जो हमारा ये दिखाई दे रहे हैं train की पटरियां जिने हम बोलते हैं rails यहाँ पर कुछ portion दिखाई दे रहे हैं जिसे बोलते हैं कुछ points and crossings जहां पर train आसानी से turn हो सके क्योंकि अगर हम highway पे जा रहे हैं तो हमारे लिए vehicle को turn कराना थोड़ा easy होता है बट railway में ऐसा नहीं होता उनके लिए कुछ special arrangement जिने हम points and crossing कहे जाते हैं इनका arrangement करते हैं साथी साथ कुछ signals दिख रहे हैं इनका क्या मतलब है क्यों लगाये जाते हैं कहां पर कौन सा signal लगाये जाता है ये सारी चीज़ जो यहां पर unit 8 define किया हुआ है unit 8 define किया है उसका railway engineering का syllabus अगर हम बात कहा है permanent way, sleeper, fastener, point and crossing, turnouts, signals और maintenance work and geometric design ये सारी चीज़ें यहां पर railway के अंदर पूछी जानी है तो one by one मैं इस पूरे portions को आपको complete कर वाऊंगा और देखते हैं इसको हम एक organized way में complete करेंगे जो चीज हमें ज जो less important है उसको बाद में ऐसा ना हो कि हम पहले वो चीज़ें पढ़ लें जिनका importance काम है तो हमें अपना time और अपना जो smart preparation है वो बिल्कुल smartly तरीके से करना है तो इसलिए मैंने यहां पर पूरे के पूरे syllabus को 5 subjects में या 5 parts में डिवाइड किया है सबसे पहले हम introduction कि railway है क्या इसको permanent way क्यों कहा जाता है रेलबे की basic history थोड़ी सी जानेंगे साथी साथ हम जानेंगे railway के jones क्या क्या है और railway का work क्या क्या है किस तरीके से railway work कर रहा है या फिर कुछ special provisions है वो provisions को हमें जानना जरूरी है क्योंकि उन provisions से भी हमें पूछा गया है साथी साथ हम ज railway track को हम करते हैं तो उसका alignment fix करने के लिए alignment fix करने के लिए हम किस तरीके का survey work perform करते हैं उस survey work का order क्या होगा तो ये सारी बाते हम introduction वाले part में complete करेंगे तो एक part आपका complete होगा दूसरा rail track material अगर हम बात करें तो railway track पे आपको different material दिखेंगे पहला दिखेगा rail different types की rail है आपर use होते हैं ठीके तो rails की हम बात करेंगे दूसरा यदि में बात करता हूँ तो आपको दिखेंगे sleepers sleepers के functions क्या होते हैं क्या होते हैं sleepers तीसरा ballast की बात करते हैं ठीके तो ballast की बात करते हैं ballast क्या होगा ballast cushion क्या होगा ballast का formation कैसे होगा साथी साथ railway में दो rail को fix करने के लिए जो हम fasteners use करते हैं ठीक है या railway के joints बनाने के लिए हम जो nut bolts use करते हैं और भी जो भी accessories use कर रहे हैं वो किस material से बने होते हैं या फिर उनको किस तरीके से use कर रहे होते हैं तो ये सारी बाते हम rail track materials portion में complete करेंगे तो ये थोड़ा सा lengthy chapter होगा next हम बात करेंगे geometric design की क्योंकि railway को rail अगर चलती है तो हम बात करेंगे geometric design मतलब railway में super elevation अगर किसी curb पह है तो super elevation किस तरीके से provide करना है उसमें हम बात करेंगे negative super elevation क्या होता है साती सात मैं यहाँ पर आपसे बात करूँगा curve के बारे में के curve किस तरीके से provide करते है या फिर किस किस तरह के curve हम यहाँ पर use कर सकते है type of curve और उनका shape क्या होता है तो ये सारी बाते हम यहाँ पर करने वाले हैं किसमें हम geometric design में करने वाले हैं साथी साथ हम कई बार extra widening एक टव होता है इसके relative में भी इसके respect में भी देखेंगे कि किस तरीके से extra widening railway में provide किया जाता है, wheel कैसे provide किया जाता है और एक और टम हाता है जो generally पूछा जाता है conning of wheel, conning of wheel वो भी हम geometric design में ही पढ़ेंगे कि conning of wheel होता क्या है और किस तरीके से provide करत हैं तो जितना भी slivers है उसको मैंने कुछ chapters में divide किया है और chapters wise हम पढ़ेंगे हमें चीज़ें आसान हो जाएंगी again points and crossing point and crossing जैसा कि हमने बात किया railway में turn करने के लिए turn करने के लिए कुछ special arrangement बना जाते हैं जिने हम बोलते है turn out और turn out जो होते हैं वो summation होते हैं मतलब points and crossing को मिला करके हम क्या बोल लेते हैं कई बार turn outs बोले जाते हैं तो कितने तरीके के turn outs प्रोवाइड करते हैं left turn लेना है तो left turn out right turn लेना है right turn out किस तरीके से turn out होते हैं point and crossing में किस तरीके से हम वहाँ पर use करते हैं material कि size का ballast यूज किया जाएगा कैसे sleepers यूज़ किया जाएंगे, sleepers में अगर हम बात करेंगे तो sleepers की density कितनी होगी, मतब एक किलोबीटर में कितने sleepers लगाएंगे, तो point and crossing की जो design होती है, बहुत बहुत ही जादा efficient होनी चाहिए, क्योंकि यही हमारे railway track के जो beak portion कहे जाते हैं, वो कहे जाते हैं, points and crossing, तो हमें यह इनका बहुत ही, बहुत ही source समझ के design करनी होती है, तो points and crossing के बारे में पढ़ेंगे, last में हम पढ़ेंगे traction and tractive effort, traction and tractive effort की जब हम बात करते हैं, तो हम देखते हैं, जब हमारा train चल रही होती है, तो उस condition में कुछ resistance offer होते हैं, अब वो resistance जो हैं, वो air के द्वारा हो सकते हैं, जो resistance हैं, track के कारण हो सकते हैं, जो resistance है, topography के कारण या train के कारण हो सकते हैं, माल लिजे किसी चड़ाई पर जा रहे हैं आप, या किसी धलान पर जा रहे हैं आप, तो किस तरीकी से आप यहाँ पर resistance मिल सकते हैं और उन resistance को overcome करने के लिए हमारा जो vehicle है यानि train है यहाँ पर उसको कितना push देना है या कितना pull देना है इस सभी चीजों को decide करता है Traction and Tractive Effort बाला chapter क्योंकि यदि हमें कितना pull देना है यह पता लग जाएगा तो हम efficiently माल लिजे एक engine लेकर के जा रहा है आपके 15 boggies को ठीक है अगर 15 boggies को और एक चड़ाई ऐसी आ गई कि वहाँ पर दो engine की जरूरत है आपने design किया है तो यह सारी चीजों किसमें करते है Traction and Tractive Effort में और इसके ब signals and signs का तो इस बाले portions को मैं आपको miscellaneous portion में complete करा दूँगा ठीक है miscellaneous portion में signals and signs तो हम कोशिश करेंगे बिल्कुल छोटी से form में साथी साथ कुछ portions आपके yards से related पूछे जाते हैं कि martial yards क्या है या आपका लगेज उतानने के लिए किस तरीके के yards यूज के जाते हैं yards में जो slope बनाते हैं जिससे drainage proper हो वो slopes क्या होते हैं तो यहाँ पर कुछ factual data आपको मिलता है उस factual data को हमें देखना होगा तो वो हम पूरा miscellaneous portion में तो MPPSC ने आपको जो भी यहाँ पर दिया हुआ था वो सारी चीज़े complete होगे हैं permanent way, sleepers, fasteners, ballast, point and crossing, different types of अगर हम बात करते हैं तो different types of यहाँ पर turnouts and turnouts, signals, interlocking, maintenance of track, super elevation, creep, creep बाला जो chapter है वो भी हम rails वाले portion में complete करनेंगे, ruling gradient आपका gradient जो आएगा उसमें आ जाएगा, track resistance भी जाएगा, traction effect और curve resistance तो यह सारा portion हम अपने इस lectures में complete कर लेंगे, तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर काफी सारे portion है, fish plate है, fasteners है, chairs हैं, इस rail को properly sit कराने के लिए chairs हैं, drainage के लिए किस तरीकी का functions है, तो यह सारी चीज़े हम यहाँ पर rail के जो second chapter है वो इन सभी चीज़ों पर waste होने वाला है, तो हमारे साथ बने रहिएगा, हमारा channel subscribe कीजिएगा, bell icon को दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपको notifications मिलते रहेंगे, और यदि आपको लगता है कि आपके दोस्त भी preparation कर रहे हैं, तो उनके साथ भी आप share कर सकते हैं, साथी साथ comment section में बताइगा, आपक बिल्कुल specific content के साथ, कोई भी ज्यादा content नहीं, कोई भी कम content नहीं, बिल्कुल specific content के साथ हम इसको complete करने माले हैं, thank you everyone, thank you so much.